तो आज हम लोग बात करने वाले हैं transaction handling के बारे में। transaction handling क्या होती है, JDBC की हेल्प से कैसे transaction handling को परफॉर्म किया जाता है और उसके पीछे का लॉजिक क्या है, वो सारी चीजें हम लोग सीखने वाले हैं। देखो, जब हम transaction handling की बात करते हैं तो एक टर्म आती है डेटा कंसिस्टेंसी। डेटा कंसिस्टेंसी, अगर आपने ये टर्म अच्छे से सीख ली तो आपको transaction management में, transaction handling में कोई दिक्कत नहीं आएगी और पूरा कॉन्सेप्ट आपके सामने ओपन हो जाएगा। देखो, एक चीज समझो, मान के चलो मेरे पास एक बैंकिंग सिस्टम है, मतलब एक बैंक का database है और उस database के अंदर दो अकाउंट नंबर्स हैं। एक अकाउंट नंबर है अकाउंट वन टू थ्री और एक अकाउंट नंबर है अकाउंट फोर फाइव सिक्स, ठीक है। ये दो अकाउंट मेरे पास है, ये इन दोनों के अकाउंट नंबर्स हैं। अब मान के चलो मेरे पास अकाउंट वन टू थ्री में मेरे पास है रुपीज वन थाउजेंड और अकाउंट फोर फाइव सिक्स में मेरे पास है रुपीज टू थाउजेंड, ठीक है। अब मान के चलो मेरे को एक ट्रांजैक्शन परफॉर्म करनी है। ट्रांजैक्शन क्या होता है? एक ऐसा प्रोसेस जो कि दोनों पार्टीज को अफेक्ट करे, जिसमें डेटा या फिर कोई भी चीज एक पार्टी से दूसरी पार्टी के पास जाए और वाइस वर्सा भी हो सकता है, ठीक है। ऐसे समझो। अब यहाँ पे देखो, मान के चलो मेरे को एक ट्रांजैक्शन परफॉर्म करनी है जिसमें मेरे को अकाउंट वन टू थ्री से पांच सौ रुपये सेंड करने हैं अकाउंट फोर फाइव सिक्स में, रुपीज फाइव हंड्रेड। यहाँ पे क्या प्रोसेस होना है? यहाँ पे होना है डेबिट और यहाँ पे होना है क्रेडिट। अब डेटा कंसिस्टेंसी क्या होती है? पहले क्या था, पहले यहाँ पे देखो अकाउंट वन टू थ्री के पास रुपीज वन थाउजेंड थे और एंड अकाउंट फोर फाइव सिक्स के पास टू थाउजेंड रुपीज थे। तो टोटल बैलेंस कितना था हमारे database के अंदर? टोटल बैलेंस था हमारे database के अंदर थ्री थाउजेंड रुपीज थ्री थाउजेंड, ठीक है। तो डेटा कंसिस्टेंसी का मतलब क्या होता है? डेटा कंसिस्टेंसी का मतलब होता है कि database के अंदर डेटा इनिशियल स्टेट में जिस फॉर्म में था उसी स्टेट को मेंटेन करना चाहिए थ्रू आउट द प्रोसेस। मतलब database के अंदर चाहे कोई भी प्रोसेस हो, वेदर वो डेबिट हो, वेदर वो क्रेडिट हो, चाहे वो क्रेडिट ऑपरेशन हो या फिर एक्स वाई जेड कोई भी प्रोसेस हो, अगर डेटा का स्टेट मेंटेन्ड है तो हमारा database बिल्कुल सेफ है, हमारा database बिल्कुल अच्छे से परफॉर्म करेगा, कोई एम्बिग्विटी नहीं आएगी, कोई एरर्स नहीं आएंगे और मैनेजमेंट में दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन अगर डेटा का स्टेट चेंज हो गया या फिर जिस ओरिजिनल स्टेट में डेटा था उससे उसका स्टेट किसी दूसरे स्टेट में चला गया या फिर कोई दूसरा स्टेट हो गया उसका, तो उस केस में डेटा इनकंसिस्टेंट हो जाएगा एंड हमारा जो database का we can say पूरा स्ट्रक्चर है वो ही बिगड़ जाएगा। हमारे database एररनस रिजल्ट थ्रो करने लगेगा जब हम उससे कोई चीज रिट्रीव करेंगे और हम ट्रैक नहीं कर पाएंगे अपनी transactions को। प्लस अगर हम इसका रियल टाइम इंपैक्ट की बात करें या रियल लाइफ के इंपैक्ट की बात करें तो बहुत बड़ा लॉस इनकर हो सकता है डेटा इनकंसिस्टेंसी की वजह से, ठीक है। अब हमें डेटा को कंसिस्टेंट रखना है। अब हमें बात करनी है कि डेटा इनकंसिस्टेंस किन किन कंडीशन में हो सकता है, ठीक है। देखो, अभी हमने क्या किया था, पांच सौ रुपए की एक ट्रांजैक्शन परफॉर्म करी थी और ट्रांजैक्शन थी अकाउंट वन टू थ्री से अकाउंट फोर फाइव सिक्स में। अब मान के चलो कुछ ऐसा हुआ कि ट्रांजैक्शन शुरू हुई, अकाउंट वन टू थ्री से पांच सौ रुपए डेबिट हो गए, पांच सौ रुपये डेबिट हो गए, लेकिन बीच में कहीं पे कुछ ट्रांजैक्शन फेल हो गई, इंटरनेट कनेक्टिविटी चली गई, database में कोई एरर आ गया या फिर एक्स वाई जेड कुछ भी हो गया और ट्रांजैक्शन कंप्लीट नहीं हो पाई, और जिसकी वजह से अकाउंट फोर फाइव सिक्स में रुपीज फाइव हंड्रेड ऐड नहीं हो पाए, मतलब क्रेडिट नहीं हो पाए, ये काम नहीं हो पाया। अब इस केस में क्या होगा, इस केस में हमारा जो टोटल बैलेंस है हमारे database के अंदर या फिर हमारे बैंकिंग सिस्टम के अंदर इन दोनों अकाउंट्स का वो कितना होना चाहिए। इसके पास कितना बचा है, इसके पास बचा है 500, क्योंकि यहाँ से तो डेबिट हो चुके हैं और यहाँ पे क्रेडिट नहीं हुए हैं तो इसके पास अभी भी 2000 है। तो टोटल बैलेंस हो गया हमारे पास 2500। अब ये देखो कि इनिशियल स्टेट में बैलेंस जो था वो 3000 था, लेकिन अब बैलेंस है 2500 और डेटा कंसिस्टेंसी को मेंटेन करने के लिए हमारे पास बैलेंस होना चाहिए था अभी भी 3000। और 3000 कैसे होता, जब 500 इधर से डिडक्ट होते और 500 इधर ऐड होते, तो यहाँ पे हो जाते हमारे 500 एंड यहाँ पे हो जाते 2500 और टोटल बैलेंस हो जाता 3000 अभी भी। लेकिन हुआ क्या है कि बैलेंस हो गया 2500 और पहले था 3000, तो इस केस में डेटा इनकंसिस्टेंट हो गया है। और ऐसे केस में हमारा जो database है उसको ट्रैक कर पाना, उसके रिकॉर्ड्स को ट्रैक कर पाना, प्लस उसमें बहुत ज़्यादा एरनस रिजल्ट्स आ जाते हैं, उसके रिकॉर्ड्स को ट्रैक कर पाना मुश्किल हो जाता है और रियल लाइफ में बहुत बड़ा लॉस देखने को मिलता है। तो इस चीज़ से बचने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं transaction management का। हमें अलग से परफॉर्म करनी होती है transaction handling, ठीक है, सो दैट जब भी हम ट्रांजैक्शंस के साथ डील करें तो हम लोग एक ऐसा प्रोसीजर या फिर एक ऐसा रोबस्ट मैकेनिज्म यूज़ करें जिसकी हेल्प से हम लोग डेटा इनकंसिस्टेंसी को अवॉइड कर सकें। अब बात करते हैं कि डेटा इनकंसिस्टेंसी को अवॉइड कैसे करा जा सकता है transaction handling की हेल्प से। इस सबको क्लीन करते हैं। अब हमारे पास transaction handling ना हमें JDBC के अंदर या फिर ओवरऑल जैसे भी आप database मैनेजमेंट पढ़ोगे जहाँ पे भी, वहाँ पे बहुत सारे मेथड्स प्रोवाइड करती है, लेकिन दो बहुत फेमस मेथड्स हैं, एक है कमिट और एक है रोल बैक। इनको मैं बहुत आसान भाषा में आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। देखो, मान के चलो ट्रांजैक्शन इनिशिएट हो गई, इनिशिएट हो गई, ठीक है, दोनों केसेस में इनिशिएट हो रही है ट्रांजैक्शन। अब हुआ क्या है, जब मैं बिल्कुल फाइनल फेज पे हूँ या फिर बीच में भी कहीं पे, मेरे को ऐसा लग रहा है कि ट्रांजैक्शन जो है सब कुछ सही है, हमारे सारे मैकेनिज्म सही है, सारे पैरामीटर सही है और ट्रांजैक्शन कंप्लीट होने के लिए रेडी है। मतलब ट्रांजैक्शन अगर मैं अब करूंगा या फिर आगे जितने फैक्टर्स रहेंगे वो सपोर्ट करेंगे ट्रांजैक्शन कंप्लीशन में और ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाएगी बिना किसी एरर के। तो मैं क्या कर दूंगा, ट्रांजैक्शन कंप्लीट होने के बाद मैं कर दूंगा कमिट चेंजेस, मतलब ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाए और उसके बाद मैं कर दूंगा कमिट चेंजेस, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब है कि मैंने पहले इंश्योर किया कि मेरे पहले अकाउंट से, कि मेरे अकाउंट 123 से रुपीज फाइव हंड्रेड डिडक्ट हो गए और अकाउंट 456 में, 456 में रुपीज फाइव हंड्रेड ऐड हो गए। जब मैंने ये इंश्योर कर दिया तब मैंने ट्रांजैक्शन को कर दिया कमिट कि हाँ अब हमारी ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो गई है और अब हम आगे के प्रोसेस कर सकते हैं। लेकिन रोल बैक में क्या होता है, रोल बैक क्या करता है, मान के चलो ट्रांजैक्शन इनिशिएट हुई और बीच में कहीं पे कोई एरर आ गया या फिर ऐसा हुआ कि डेटा हमारा जो पहले स्टेट में था वो दूसरे स्टेट के साथ मैच नहीं हो पाया, यानी कि यहां से 500 डिडक्ट हो गए लेकिन यहां पे ऐड नहीं हो पाए, तो उस केस में मैं कर दूंगा रोल बैक बीच में से ही, मतलब ट्रांजैक्शन अभी बीच में पड़ी है और मैं उसको रोल बैक कर दूंगा, मतलब मैं उसको पुश कर दूंगा उसके इनिशियल स्टेट पे कि ट्रांजैक्शन जो है वो होगी नहीं और ये जो पाँच सौ रुपये हैं ये भी डिडक्ट नहीं होंगे, ये भी डिडक्ट नहीं होंगे, ठीक है। और इस तरीके से हम लोग कमिट और रोल बैक का यूज कर सकते हैं। या तो हमारे ये दोनों प्रोसेसेस होंगे या फिर एक भी प्रोसेस नहीं होगा। इसका मतलब ये है, कमिट का मतलब है कि ये दोनों प्रोसेस होने चाहिए और रोल बैक का मतलब है इनमें से एक भी प्रोसेस नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब इसको कोड में समझ लेते हैं। कोड समझना तो बहुत ज्यादा आसान है जब आपने लॉजिक समझ लिया है तो, ठीक है।
और यहाँ पे हम लोग transaction handling क्यों सीख रहे हैं ये आपको एक आइडिया मिल गया होगा। अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता देता हूँ, हम लोग नेक्स्ट प्रोजेक्ट लाने वाले हैं बैंकिंग सिस्टम के ऊपर, तो transaction handling हम लोग इस वजह से यहाँ पे सीख रहे हैं। अब मैं ओपन करता हूँ अपना MySQL command line client, एक ऐसा database क्रिएट करते हैं या फिर एक ऐसा टेबल क्रिएट करते हैं जो कि सपोर्ट करेगा हमें transaction handling करने में। एक टेबल बनाते हैं admin at the rate one two three. अब यहाँ पे हम लोग करते हैं शो डेटाबेसेस, ठीक है। मैंने अपने डेटाबेसेस को चेक कर लिया है, मेरे पास कौन कौन से डेटाबेसेस अवेलेबल है। मैं यूज करता हूँ माई database को, माई database, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, टेबल क्रिएट करते हैं, क्रिएट टेबल, अकाउंट्स इसका नाम रखते हैं अकाउंट्स, ठीक है। और इस टेबल की हम लोग स्कीमा रखते हैं इसका। सबसे पहले रहेगा इसमें अकाउंट नंबर, ये हमारा रहेगा वेरकैर टाइप का, इसको हम लोग रखते हैं, इसकी लिमिट सेट करते हैं ट्वेंटी और इसको बनाते हैं प्राइमरी की, सो that हम लोग लोकेट कर पाएँ अपने डेटा को या फिर किसी भी रिकॉर्ड को यूनिकली लोकेट कर पाएँ, ठीक है। उसके बाद हम लोग बनाते हैं बैलेंस, बैलेंस, और इसके बाद हम लोग इसको रखते हैं डेसिमल टाइप का। इसकी प्रिसीजन और इसका जो रेंज है वो रखते हैं हम लोग ten comma two, ten comma two, ठीक है। प्रिसीजन और स्केल इसका हम लोग रखते हैं टेन कोमा टू और इसको रखते हैं हम लोग नॉट नल, ठीक है। तो database अपना टेबल जो है वो रेडी है, okay, query okay, zero rows affected. अब एक बार चेक करते हैं शो टेबल्स, क्या टेबल आ गई है? ओके, अकाउंट्स नाम की टेबल आ चुकी है। एंड यहाँ पे हम लोग जो है एक बार करते हैं describe table, okay sorry describe accounts, ठीक है। तो अकाउंट्स हमारे सामने है, अकाउंट्स नाम की टेबल हमारे सामने है, फील्ड उसके अंदर अकाउंट नंबर है, बैलेंस है, टाइप उसके ये रहे, और प्राइमरी की हमारा अकाउंट नंबर है, एंड डिफॉल्ट हमने सेट नहीं करा है किसी को भी और एक्स्ट्रा कुछ नहीं डाला है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, अब इसके अंदर हम लोग डेटा को फिल करते हैं, डमी डेटा को फिल कर लेते हैं। तो मान के चलो मैं फिल करता हूँ यहाँ पे तीन अकाउंट्स, इंसर्ट इनटू अकाउंट्स, और यहाँ पे मैं फिल करना है अकाउंट नंबर के अंदर अकाउंट नंबर एंड बैलेंस, ठीक है। इसके बाद हम लोग करते हैं यहाँ पे वैल्यूज़, और इसके बाद हम लोग तीन वैल्यूज़ इसको प्रोवाइड कर देते हैं। सबसे पहले अकाउंट वन टू थ्री, ये हमारा पहला अकाउंट नंबर है। इसके बाद इसका बैलेंस रखते हैं हम लोग one thousand rupees, one thousand point double zero, क्योंकि मैंने यहाँ पे स्केल सेट किया था टू पे, या आप देख सकते हो, देखो ये रहा, टू पे मैंने स्केल सेट किया था, ठीक है। इसके बाद हम लोग करते हैं इसको क्लोज, नेक्स्ट डेटा एंटर करते हैं। ओके, तो टेबल अपनी रेडी है, इसको हम लोग करते हैं क्लोज और okay, three rows affected, records three. अब एक बार हम लोग चेक कर लेते हैं कि क्या हमारा जो डेटा है वो आ चुका है टेबल के अंदर। सेलेक्ट एस्ट्रिक फ्रॉम अकाउंट्स, ठीक है, तो टेबल रेडी है जिसके अंदर तीन अकाउंट नंबर्स है, account one two three, account four five six and account seven eight nine, तीनों का बैलेंस है। ठीक है, अब यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, आईडी के अंदर आते हैं और यहाँ पे मैंने बहुत बेसिक सा कोड आपके सामने लिखा हुआ है, मेरे database के क्रेडेंशियल्स एंड database को कनेक्ट करने के लिए उसका यूआरएल। ठीक है, तो ये तीनों चीज़ें यहाँ पे हैं। फिर हमने लाइन नंबर 14 से लाइन नंबर 19 तक हम लोगों ने वो ड्राइवर्स लोड किए हैं जो कि database के साथ कनेक्शन मेंटेन करने के लिए नेसेसरी है और जो भी एक्सेप्शन वहाँ पे आ सकता है उसको हैंडल किया है ट्राई और कैच ब्लॉक की हेल्प से। लाइन नंबर 21 के बाद हम लोगों ने एक ट्राई ब्लॉक शुरू किया एंड then फिर उसके बाद हम लोगों ने कनेक्शन एस्टेब्लिश किया अपने database के साथ, वो तीनों आर्ग्यूमेंट्स पास करके जो कि database के साथ कनेक्ट करने के लिए नेसेसरी है, URL, user name and password. अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे देखो लाइन नंबर 24 को मैं आपको दोबारा एक्सप्लेन करता हूँ। मैं क्या करता हूँ, ये जो मेरे पास कनेक्शन ऑब्जेक्ट है ना, जब हम बाय डिफॉल्ट बिना कोई एक्सप्लिसिटली कोई लाइन लिखे हम लोग जब यहाँ पे कोई कोड लिखते हैं तो उसमें जो ऑटो कमिट होता है वो ट्रू रहता है, मतलब वो अपने आप जो ट्रांजेक्शन होगी या फिर जो भी कोड होगा वो ऑटोमेटिकली कमिट हो जाएगा। अब उस केस में मेरे को क्या करना है, मेरे को कमिट ऑटोमेटिकली नहीं करना है, मेरे को पहले चेक करना है कि क्या सारी चीजें बिल्कुल सही हैं एंड then उसके बाद कमिट करना है। तो मेरे को सबसे पहले जो ऑटो कमिट है उसको फॉल्स करना पड़ेगा। तो ये जो मेरे पास कनेक्शन यू कैन से इसका इंस्टेंस है कनेक्शन इंटरफेस का, इसको मैं करता हूँ con dot set auto commit, इस मेथड का यूज करते हैं और इसको फॉल्स सेट कर देते हैं। इसका मतलब क्या है, मैं नहीं चाहता कि कोई भी चीज यहाँ पे ऑटोमेटिकली कमिट हो जाए, मैं चाहता हूँ कि हर एक चीज मैं मैन्युअली यहाँ पे कमिट करूँ। ओके, इसके बाद देखते हैं, इसके बाद चाहिए हमें दो क्वेरीज जो कि database के अंदर से बैलेंस को डिडक्ट कर पाए और बैलेंस को सबमिट कर पाए या फिर क्रेडिट कर पाए किसी दूसरे अकाउंट के अंदर। तो हम लोग यहाँ पे दो क्वेरीज लिखते हैं, स्ट्रिंग सबसे पहले रखते हैं विड्रॉ क्वेरी, विड्रॉ क्वेरी जो कि डेटा को डेबिट करेगी या फिर डिडक्ट करेगी या विड्रॉ करेगी, विड्रॉ क्वेरी। ठीक है, इसको हम लोग करते हैं स्ट्रिंग के अंदर और यहाँ पे हम लोग जो क्वेरी है वो लिख लेते हैं। तो क्वेरी रहेंगी हमारी अपडेट क्वेरीज, क्योंकि जो एग्जिस्टिंग डेटा है हमें उसी में चेंजेस करने हैं। ठीक है, तो हम लोग करते हैं अपडेट। किसे अपडेट करना है हमें, अकाउंट्स को, अकाउंट्स नाम की टेबल को, और हमें सेट करना है, सेट करना है हमें बैलेंस को। ठीक है, बैलेंस को सेट करना है हमें balance minus question mark where account number equals to question mark. देखो मैंने यहाँ पे क्या किया है, क्योंकि मैं बैलेंस को डिडक्ट कर रहा हूँ तो मेरे को जो एग्जिस्टिंग बैलेंस है उसमें से उसको माइनस करना पड़ेगा जो भी अमाउंट में डिडक्ट कर रहा हूँ। तो देखो यहाँ पे मैंने क्या किया है, मैंने कहा है अपडेट अकाउंट्स, मेरे को अकाउंट्स नाम की टेबल में अपडेट करना है जहां पे हमें बैलेंस को सेट करना है और बैलेंस को डिडक्ट कर देना एग्जिस्टिंग बैलेंस में से, यानी उस अमाउंट को डिडक्ट कर देना एग्जिस्टिंग बैलेंस में से जिसको मैं डिडक्ट करना चाहता हूँ। और यहाँ पे मैंने प्लेस होल्डर यूज किया है और मैं यहाँ पे प्रीपेड स्टेटमेंट का यूज करने वाला हूँ। उसके बाद मैंने वेयर क्लोज की हेल्प से लोकेट कर लिया उस अकाउंट को या फिर उस पर्टिकुलर रिकॉर्ड को जिसके अंदर से मैं बैलेंस को डिडक्ट करना चाहता हूँ, और उसकी जगह पे भी मैंने यहाँ पे प्लेस होल्डर लगा के छोड़ दिया है। इसकी वैल्यू हम लोग बाद में सेट कर लेंगे। तो हमने अभी यहाँ पे दो चीज़ों की वैल्यू बाद में सेट करनी है, एक तो अमाउंट की जो डिडक्ट करना है और एक अकाउंट नंबर जिसमें से डिडक्ट करना है। ठीक है, ऐसे ही हम लोग सबमिट क्वेरी या फिर डिपॉजिट क्वेरी लिख लेते हैं, स्ट्रिंग डिपॉजिट क्वेरी। ठीक है, इसको करते हैं हम लोग अपडेट।
update accounts set balance, बहुत सिंपल है, बस इसको आपको प्लस लगा देना है यहाँ पे, बैलेंस प्लस क्वेश्चन मार्क कितना अमाउंट आ रहा है, और यहाँ पे हम लोग करते हैं where account number equals to question mark, ठीक है। यहाँ पे भी हम लोगों ने प्रीपेड स्टेटमेंट का यूज़ किया है और दो प्लेस होल्डर्स यूज़ किए हैं। सबसे पहले कि कितना बैलेंस जो है वो डिपॉजिट हो रहा है और दूसरा किस अकाउंट नंबर में डिपॉजिट हो रहा है। तो दो क्वेरीज अपनी रेडी है। अब इसके बाद हम लोग प्रीपेड स्टेटमेंट का ऑब्जेक्ट बना के या इंस्टेंस क्रिएट करके उसकी हेल्प से हम लोग यहाँ पे इनकी वैल्यू को सेट कर लेंगे और फिर क्वेरी को रन करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे बनाते हैं प्रीपेड स्टेटमेंट का एक इंस्टेंस, प्रीपेड स्टेटमेंट, और यहाँ पे हम लोग सबसे पहला प्रीपेड स्टेटमेंट बनाते हैं विड्रॉ स्टेटमेंट के नाम से, विड्रॉ स्टेटमेंट, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग कनेक्शन इंटरफेस के इंस्टेंस का यूज करते हुए प्रीपेड स्टेटमेंट का यूज करेंगे और यहाँ पे हम लोग पास करेंगे विड्रॉ क्वेरी, ठीक है। तो विड्रॉ क्वेरी के लिए जब हमें विड्रॉ क्वेरी एग्जीक्यूट करनी है तो हम विड्रॉ स्टेटमेंट नाम से इंस्टेंस शुरू करेंगे, और जब हमें डिपॉजिट क्वेरी यूज करनी है या फिर उसको एग्जीक्यूट करना है तो हम लोग डिपॉजिट स्टेटमेंट के नाम से, डिपॉजिट स्टेटमेंट के नाम से एक इंस्टेंस शुरू करेंगे, कॉन डॉट प्रीपेड स्टेटमेंट, और यहाँ पे हम लोग पास करते हैं अपनी डिपॉजिट क्वेरी, ठीक है। तो अभी तक हमने क्या किया है, दो क्वेरीज लिखी है, एक विड्रॉ करने के लिए, एक डिपॉजिट करने के लिए। विड्रॉ करने वाली जो क्वेरी है उसे एग्जीक्यूट करने के लिए एक इंस्टेंस शुरू किया प्रीपेड स्टेटमेंट का विड्रॉ स्टेटमेंट के नाम से, और डिपॉजिट क्वेरी को एग्जीक्यूट करने के लिए या फिर उसको रन कराने के लिए एक इंस्टेंस शुरू किया डिपॉजिट स्टेटमेंट के नाम से प्रीपेड स्टेटमेंट इंटरफेस का, ठीक है। अब क्या करते हैं, इनकी वैल्यू सेट कर लेते हैं इन्हीं इंस्टेंसेस की हेल्प से। तो विड्रॉ स्टेटमेंट डॉट सेट, और यहाँ पे देखना हमें सबसे पहले यहाँ पे सेट करना है बैलेंस को और फिर सेट करना है हमें अकाउंट नंबर को। तो बैलेंस सेट करने के लिए हम लोग यूज करेंगे सेट डबल नाम के मेथड का, क्योंकि हमारा जो बैलेंस है वो डेसिमल के अंदर है। सेट डबल, और यहाँ पे हम लोग पास कर देते हैं अपना बैलेंस वन कोमा और पास करते हैं मान के चलो five hundred rupees, five hundred dot zero zero point zero zero, ठीक है, ओके। फिर हम लोग पास करते हैं अपना अकाउंट नंबर, किस अकाउंट नंबर से हम लोग डेबिट कर रहे हैं, विड्रॉ स्टेटमेंट, और यहाँ पे हम लोग करते हैं dot set string, account number हमारा स्ट्रिंग के अंदर है, और यहाँ पे सेकंड प्लेस होल्डर पे हम लोग पास करते हैं अकाउंट वन टू थ्री, ठीक है, ओके। अगर आपको प्रीपेड स्टेटमेंट नहीं आता है तो आप जाके मेरी दूसरी वीडियो चेकआउट कर सकते हैं जिसके अंदर मैंने आपको प्रीपेड स्टेटमेंट सिखाया है, ठीक है, ओके। तो हम लोगों ने विड्रॉ स्टेटमेंट के लिए जो प्लेस होल्डर्स थे उनकी वैल्यू सेट कर दी है। हमें डिडक्ट करना है पाँच सौ रुपये और डिडक्ट करना है अकाउंट वन टू थ्री से, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, हम लोग सेट करते हैं डिपॉजिट स्टेटमेंट की वैल्यूज। तो यहाँ पे लिखते हैं deposit statement dot set double, इस बार भी बैलेंस सेट करेंगे और यहाँ पे जाएगा हमारा फर्स्ट इंडेक्स पे जाएगा हमारा पाँच सौ रुपये, five hundred dot zero zero, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग सेट करते हैं deposit statement dot set string account number की वैल्यू, और ये जाएंगे हमारे, ये जाएंगे हमारे सेकंड प्लेस होल्डर पे और अकाउंट फोर फाइव सिक्स में, फोर फाइव सिक्स में, ठीक है।
बहुत बढ़िया। तो अभी तक हमने क्या किया, विड्रॉ किया है पाँच सौ रुपये अकाउंट वन टू थ्री से, और उन्हें डिपॉजिट करने के लिए हमने सेट कर दिए वैल्यूज पाँच सौ रुपये अकाउंट फोर फाइव सिक्स में, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोगों ने ये जो अपडेट सेट करी है इनको एग्जीक्यूट करते हैं। तो दोनों स्टेटमेंट की अपडेट्स को एग्जीक्यूट कर लेते हैं, withdraw statement dot execute update, ठीक है, एग्जीक्यूट, ओके। और अब हम लोग करते हैं deposit statement dot execute update. इन दोनों अपडेट्स को हम लोग एग्जीक्यूट कर लेते हैं। अब ये दोनों अपडेट्स एग्जीक्यूट हो गई हैं। अब प्ले में आता है हमारा transaction handling. अभी तक हमने बहुत सिंपल चीज़ें करी हैं। अभी तक हम लोगों ने transaction handling को कहीं पे भी नहीं लगाया है, सिर्फ इस लाइन को छोड़ के सेट ऑटो कमिट को फॉल्स करा है, ठीक है। तो अभी तक बहुत सिंपल चीज़ें थी। हमने करा क्या है कि एक पर्टिकुलर रिकॉर्ड से अमाउंट को डिडक्ट करा है और दूसरे पर्टिकुलर रिकॉर्ड में अमाउंट को इंसर्ट कर दिया है। लेकिन अब हम लोग करते हैं यहाँ पे transaction handling को यूज। उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यूज करेंगे कमिट नाम के मेथड का। तो मैं कनेक्शन को कमिट कर देता हूँ, ठीक है, अगर ये सारी चीज़ें सक्सेसफुली परफॉर्म हो जाती हैं तो। और उसके बाद मैं प्रिंट कर देता हूँ, प्रिंट कर देता हूँ ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल, सक्सेसफुल, ठीक है, इतना हुआ, ओके। अगर ट्रांजैक्शन जो है वो कंप्लीट नहीं हो पाती है या फिर कोई भी एरर आ जाता है तो उस केस में मैं ट्रांजैक्शन को रोल बैक कर दूंगा और वो एरर मैं कर दूंगा प्रिंट यहाँ पे, ठीक है। तो मैं करूंगा यहाँ पे कॉन डॉट ओके। तो अभी हमारे पास यहाँ पे जो कॉन नाम का जो इंस्टेंस है ये अवेलेबल नहीं है। ये अवेलेबल इसलिए नहीं है क्योंकि ट्राई ब्लॉक के अंदर लिखा हुआ है और कैच ब्लॉक के लिए अवेलेबल नहीं है। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, एक और ट्राई ब्लॉक शुरू कर लेते हैं यहाँ पे, सो that हम इस सबको एक ट्राई ब्लॉक के अंदर डाल सकें, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे लिखते हैं ट्राई ब्लॉक के अंदर ट्राई, और इसको हम लोग डाल देते हैं पूरे को ट्राई ब्लॉक के अंदर, और यहाँ पे लगा देते हैं कैच ब्लॉक, और कैच करते हैं हम लोग एसक्यूएल एक्सेप्शन ई, और यहाँ पे हम लोग चेक करते हैं कि क्या हमारे पास कनेक्शन नाम का जो इंस्टेंस है अवेलेबल है। हाँ, रोल बैक कर देते हैं, ठीक है, और इसको हटा देते हैं यहाँ से, ठीक है। तो हुआ क्या है, मैं एक बार आपको समराइज करा देता हूँ। दो ट्रांजेक्शन हमारे पास थी, एक विड्रॉ के लिए थी, एक डिपॉजिट के लिए थी। हम लोगों ने क्या किया, दो प्रीपेड स्टेटमेंट लिखे, दोनों के अंदर एक विड्रॉ क्वेरी पास की, एक के अंदर डिपॉजिट क्वेरी पास की, और दोनों का नाम भी विड्रॉ स्टेटमेंट और डिपॉजिट स्टेटमेंट के नाम से रख लिया। फिर दोनों इंस्टेंसेस की हेल्प से हम लोगों ने उन दोनों ट्रांजेक्शन के कोरस्पॉन्डिंग या फिर उन दोनों क्वेरीज के कोरस्पॉन्डिंग वैल्यू सेट कर ली। पहले की वैल्यू थी 500 और अकाउंट 123 से डेबिट हो रहे थे, और दूसरे की वैल्यू भी थी 500, क्योंकि 500 रुपये ही हमारे क्रेडिट होंगे और क्रेडिट होंगे अकाउंट 456 के अंदर। फिर हम लोगों ने एग्जीक्यूट अपडेट नाम का मेथड यूज किया सो that हम लोग इस एसक्यूएल क्वेरी को एग्जीक्यूट कर पाएं। और फिर उसके बाद अगर सब कुछ सही रहता है तो हम लोगों ने कमिट कर दिया और प्रिंट कर दिया ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल। और अगर कुछ बीच में एरर आता है या फिर ट्रांजैक्शन फेल होती है या फिर कोई भी कुछ दिक्कत आती है तो हम लोगों ने उसको कर लिया है रोल बैक और प्रिंट करते हैं हम लोग ट्रांजैक्शन फेल्ड, ठीक है, ओके, इतना हुआ। अब इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, इसके बाद हम लोग इसको करते हैं रन।
Drivers loaded, connection established, transaction successful, ठीक है। अब चेक करते हैं अपने database के अंदर, प्रिंट करते हैं। अभी देखो, अभी database के अंदर है अकाउंट 123 के पास है थाउजेंड रुपीज़, 456 के पास है 500 एंड 789 के पास है 750.50। अब इसको वापस से प्रिंट करके देखते हैं टेबल को। ये देखो 123 के पास बचे हैं 500, 456 के पास है 1000 एंड 789 के पास है 750, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग कर सकते हैं। अच्छा एक काम करते हैं, एक बार यहाँ पे एरर जनरेट करके देखते हैं। अब एरर जनरेट करने से पहले हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा एरर हैंडलिंग कर लेते हैं, ठीक है, सो दैट हम लोग चीज़ों को अच्छे से एनालाइज कर पाए। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे थे, इन दोनों स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट कर दे रहे थे। इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे सबसे पहले हम लोग चेक करते हैं कि क्या हमारे रोज अफेक्ट हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं दोनों केसेस में। तो पहले लिखते हैं हम लोग यहाँ पे int rows affected equals to, and यहाँ पे हम लोग लिखते हैं इंट रोज अफेक्टेड, ऊपर वाले का नाम हम लोग बनाते हैं विड्रॉल के नाम से, विड्रॉल, और नीचे वाले का बना लेते हैं हम लोग डिपोजिशन, डिपॉजिट या डिपॉजिट बना लेते हैं, ठीक है। तो दो वेरिएबल्स हमारे पास रेडी हैं जो कि हमें बताएंगे कि ये दोनों पर्टिकुलर transactions को कंप्लीट करने के बाद या इन दोनों ऑपरेशंस को कंप्लीट करने के बाद एक्चुअल में हमारा डेटा उसी पर्टिकुलर रिकॉर्ड के डेटा को अफेक्ट कर रहा है या नहीं कर रहा है। मतलब हम लोगों ने जो अकाउंट 123 से अमाउंट डिडक्ट करा है, अगर वो डिडक्ट हो चुका है और प्लस हम लोगों ने जो अमाउंट, अ, 456 में, अकाउंट 456 में इंसर्ट करा है या क्रेडिट करा है, वो अगर क्रेडिट हो चुका है तो हमें यहाँ पे पता चलेगा। तो अगर हमारे rows affected withdrawal and rows affected deposit दोनों के दोनों जीरो से बड़े हैं तो हम लोग क्या करेंगे, इस ट्रांजैक्शन को कमिट कर देंगे, अदरवाइज इसको हम रोल बैक कर देंगे। हम लोग लिखेंगे इफ रोज अफेक्टेड डिपॉजिट या फिर withdrawal is greater than zero, zero and rows affected deposit is greater than zero, तो हम लोग क्या करेंगे, इसको कर देंगे हम लोग कमिट, ठीक है, कमिट कर देंगे और इसको ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल प्रिंट करा देंगे। एल्स हम लोग क्या करेंगे, इसको कर देंगे हम लोग रोल बैक, एल्स इसको हम लोग करेंगे roll back, con dot roll back, ठीक है, और यहाँ से इसको हम लोग हटा देते हैं कॉन डॉट रोल बैक को, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हम लोगों ने करा है और यहाँ पे इसको प्रिंट कर लेते हैं, ट्रांजैक्शन फील्ड को भी हटा देते हैं और प्रिंट कर देते हैं हम लोग ई डॉट गेट मैसेज, और यहाँ पे हम लोग प्रिंट कर देते हैं ट्रांजैक्शन फील्ड। देखो होगा क्या, हमारी ट्रांजैक्शन यहाँ पे आएगी। सबसे पहले हम लोग चेक करेंगे कि क्या हमारी rows affected withdrawal greater than zero है, फिर चेक करेंगे क्या rows affected deposit greater than zero है। अगर दोनों के दोनों ग्रेटर देन जीरो है, यानी हमारे दोनों केसेस में डेटा अपडेट हुआ है, तो उस केस में हम लोग ट्रांजैक्शन को कमिट करेंगे, अदरवाइज उसको हम रोल बैक कर देंगे, ठीक है। और फिर उसके बाद हम लोग यहाँ पे मैसेजेस प्रिंट कर देंगे, अगर ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल है तो transaction successful, otherwise transaction failed. इसको एक बार रन करके देखते हैं।
तो देखो अभी हमारी जो ट्रांजैक्शन है वो सक्सेसफुली कमिट हो गई है और हमारा जो बैलेंस था वो डिडक्ट हो गया है। तो लास्ट ट्रांजैक्शन जब हम परफॉर्म कर रहे थे तो अभी हमारा बैलेंस था 500 और यहाँ पे 1000 था। अभी हमारा जो ट्रांजैक्शन है वो सक्सेसफुली कमिट हो रहा है। लेकिन अब क्या करते हैं, अब हम लोग यहाँ पे अकाउंट यहाँ पे कर देते हैं 456। अभी हम डिडक्ट करेंगे 456 से और हम लोग यहाँ पे अकाउंट का नाम कुछ भी डाल देते हैं उल्टा सीधा, मतलब एक ऐसा अकाउंट जो कि एग्जिस्ट ही नहीं करता हमारे database के अंदर। अब इसको हम लोग एक बार रन करके देखते हैं। Drivers loaded, connection establish successfully and transaction failed. इस बार हमारी ट्रांजैक्शन फेल हो गई है और चेक करते हैं कि क्या हमारा जो अमाउंट है वो डेबिट हुआ है 456 से। मतलब यहाँ तक देखना, यहाँ पर हमारा अकाउंट 456 से इस पर्टिकुलर लाइन में अकाउंट डेबिट तो होने वाला था, लेकिन जो हमारा डिपॉजिट वाला अकाउंट था वो हमारा एग्जिस्ट ही नहीं करता था database के अंदर, तो उसके अंदर डिपॉजिट नहीं होता, लेकिन यहाँ पे अकाउंट डेबिट हो जाता। अब चेक करते हैं कि क्या हमारा अमाउंट डेबिट हुआ है या नहीं हुआ है। वापस से हम लोग प्रिंट करते हैं, ये देखो अमाउंट हमारा अभी डेबिट नहीं हुआ है। अगर मैं यहाँ पे कनेक्शन को रोल बैक ना करता तो हमारा जो पर्टिकुलर अमाउंट था वो डेबिट हो जाता 456 से। तो इस तरीके से हम लोग जो है transaction handling का यूज करते हुए ट्रांजैक्शन को कंट्रोल कर सकते हैं, ट्रांजैक्शन को मैनेज कर सकते हैं JDBC के थ्रू database के अंदर, और ट्रांजैक्शन को और ज़्यादा स्मूथ और रोबस्ट बना सकते हैं। तो ये था हमारा आज का वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड नेक्स्ट मिलता है बैंकिंग मैनेजमेंट सिस्टम वाले एक वीडियो के अंदर। Thank you so much.